हाव तो चेंज सर्वर इन फ्रीफायर अगर आप फ्रीफायर में सर्वर चेंज करना चाहते हैं फ्रीफायर सर्वर चेंज करने के आपके अपने अपने कारण हो सकते हैं जिन मेंसे किसी का मन ने फ्रीफायर के अलग सर्वर में खेलने का या फ्रीफायर के अलग सर्वर में कौन से नहीं इवेंट आए हैं या अधर सर्वर में फ्रीफायर की गेम किस तरह से चलती है तो आप अगर करना चाहते हैं फ्रीफायर में सर्वर चेंज तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही यूसफुल होने वाला है वीडियो को बिना स्किप किये एंड तक देखना और ह स्थप को फॉलो करना जिससे आप अपने फ्रीफायर के सर्वर को चेंज कर सकते हो और इसी दर एक्स एंडल कंटो और सो मैं एक तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो हाई-चेंज करने के लिए आपको करना क्या होगा इसके लिए ना कोई हैक है और न नहीं कोई अधर चीज हम यूज करने वाले हैं इसमें सिंपल सी ट्रिक है जिसको आपको फॉलो करना है और जिस तरह मैं आपको बताँगा उसको step by step आपको फॉलो करना है जिससे आपका free fire का server जो है वो चेंज हो जाएगा किसी भी country में आप जा सकते हो ना कि किसी एक country में यानि कि इस ट्रिक के साथ आप किसी भी country के server में जाके देख सकते हो free fire game खेल कर तो यहां मैं आपको free fire server के लिए सबसे बेस्ट ट्रिक बताने वाला हूं तो वीडियो पसंद आए तो लाइक बटन जूर दुआना और अगरा मेरे चानल पर नहीं हो तो सबस्ट्राइब करना ना भूलना और साथ मैं बेल नोटिफिकेशन टैप करके आल कर लेना जिससे आपको मेरे आने वाले हर व और ना ही कोई problem create होगी वस आपको step by step जैसे में बताऊंगा उस तरह से ही अपने सर्वर को चैस्ट करना है जिससे आप कहीं भी किसी भी कंट्री के सर्वर में जा सकते हैं तो आपको अपने प्ले स्टोर में सर्च करना है वोला फ्री बीपीन प्रॉक्सी एप को यह एप है इसको आपको install करना है और जैसे ही एप install होती है तो आपको इसमें simply कुछ steps को follow करना है एप install होते ही आपको simply इसको open कर लेना है यहाँ आप से कुछ चीजे मांगेगा तो जहाँ पर next और आपको आई एगरी दबाके आगे बढ़ जाना है यहाँ आपके phone में जो भी apps हैं सारे servers और countries देखने को मिलेंगे आप कौन सी मैं खेलना चाहते हो आप यहाँ से choose कर सकते हो किसी भी country मैं खेलना चाहते हूं server को आपको choose करना है और जैसे आप यहाँ पर select कर लेते हो मैंने ब्राजील यहाँ पर select कर लिया है अब यहाँ server select करने के बाद आप से एक और permission लांगेगा display over another app आपको जो है उसको on कर देना है और simply जो है पीछे बापिस आ जाना है और अपनी free fire game को open कर लेना है जैसे आपकी free fire game open होती है आप login page पे आते हो तो आपकी फेस्बूक ID है या Indian server की जो ID है उसको use नहीं करना है इस trick से आप किसी भी server में जा सकते हो लेकिन आ आप चेंज नहीं कर सकते हैं क्योंकि free fire के other server पे जाना थोड़ी स्क्यूर्टी इसू आ जाते हैं आपके account के ऊपर तो आपको जो है simply guest account को select करना है और एक guest account से आपको नए server में जाना है तो यह guest account से अगर आप आते हो तो आपको कोई problem नहीं होती है आप किसी भी server में जा सक सकते हो अपने guest account को change करके आपको simply उस account को delete करना है फिर next account से जो है अगर आप other server में जाना चाते हो तो simply उसको select करके वहाँ पे जा सकते हो तो guest account से आपको कोई security issue नहीं होता कोई account के ओपर problem create नहीं होती है आपको हर बार मैं recommend करता हूं कि guest account से ही other server में जाना है whole app को use करना है यह कापी अच्छी एप है जिससे आप server भी चेंज कर सकते हो BPN server आप चेंज कर सकते हो जिससे ID जो है आपकी वो server चेंज कर देती है आप किसी भी server में बूच सकते हो चाहे वो ब्राजील का हो उनाइटर स्टेट का हो कहीं कभी हो आप की choice है आप multiple time कोई भी server choose कर सकते हो whole app स को खोल के उसके उपर server को select करके और आप guest account से other server पे free fire games को खेल सकते हो enjoy कर सकते हो आपको कुछ भी देखना चाहे बहाँ गेम प्ले करना है चाहे बहाँ के events को देखना है चाहे बहाँ पे आपको क्या देखना है कि क्या चीज फ्री में मिलती है और free fire game को कैसे players enjoy करते हैं तो link है बहाँ पे जाके आप देख सकते हो और इस app को download कर सकते हो वो भी free of cost बिलकुल play store पे और दूसरी suggestion है कि आपकी जो real ID है या Indian server पे जिससे आप खेलते हो चाहे वो Google की है Facebook की है उससे आपको other server पे जाके login में करना है इससे कहीं बार server change करते हुए बहुत ही problems create हो जाती है account है अपने अधर में इस तरह से login किया है तो Facebook आप से security का survey मांग सकती है तो यहां पर सेम एस होता है Google account पे Gmail account पे जो आपने तो मैं आपको यहां पे बताता हूं आपको simply Gmail बनानी है और बहां पे जो country है जिस country का server आप use करते हो उस country के server से ही आपको Gmail बनानी है बहां पर अपनी country जो ए उसी सरूबर वाली से CC acompañ आपको facebook का अग्स का अकाउंट बनाना है वह भी एक बात और सोचने वाली है अगर आप होला एप को वहां पे डिलीट कर देते हो और सोचोगे कि मैंने जो पर्मानेट आइडी बनाई है उसके मैं दोबारा खेलूंगा तो आप नहीं खेल पाओगी वो इंडियन सर्वर में ही कनवर्ट हो जाएगी तो और कोई तरीका नहीं है फ्रीवाेसर्वार चै् executive पाहले था जो रॉंग सर्वर है अकर कोई प्लेश रॉंग सर्वर में खेल रहा है उसने अपना सर्वर चैन्स करना है तो उसके लिए ऑप्शन थे उसमें नहीं कोई वीपियान का यूज़ करना पड़ताती ता और नहीं को को यदरग बाँ को जान लेते हैं वाहन की अपडेत को चान लेते हैं कौन से कॉस्टियूम आए हैं क्या नया होने वाला है थी फायर में थो भुसी हग बातों के लिए ये बीस हैं सर्बर चेंश मेंें बहुत ही हाल्फील होता है है किसी सर्वब पो गांड तरीका बता बता ग्या सब्सक्राइब करने के बारे में तो आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं जिसका जबाब मैं आपको रिप्लाई में दे दूगा और अगर मुझे बात करना चाते हैं मेरे साथ खेलना चाते हैं तो मुझे सोशल मेडियो में फेस्बूक और इस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं जिसका लिंक मैंने डिक्स्टिप्शन में दे रखा है अगर आपके बास कोई सेजेशन कोई टिप है हाउ काई न इंप्रूव माइग क कर दो